हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Exam365Junction में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आज का जो हमारा वीडियो है वह संबंधित है भारतीय इतिहास से, भारतीय इतिहास में मौर्य साम्राज्य से। मौर्य साम्राज्य का एक वीडियो आपको इसके पहले मिल चुका है, उसमें 100 प्रश्न थे, 101 प्रश्न। उसके आगे के ये सारे प्रश्न हैं जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। आपके जो भी परीक्षाएँ हैं जैसे यूपी पीसीएस है, एमपी पीसीएस है, बिहार पीसीएस, तो इन सभी महत्वपूर्ण परीक्षाओं में जो भी भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जा चुके हैं तो वो सारे प्रश्न अध्यायवार मैं आप सबके लिए लेके आ रहा हूँ। उसी क्रम में मौर्य साम्राज्य का ये दूसरा वीडियो है, तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, मौर्य शासन व्यवस्था में रूपदर्शक नामक अधिकारी था। मौर्य शासन व्यवस्था में रूपदर्शक नामक अधिकारी का काम क्या था? चांदी तथा अन्य धातुओं का परीक्षक, गणिकाओं का अध्यक्ष, रंगमंच, रंगमंच का प्रबंधक, सिक्कों का परीक्षक। ऑप्शन डी सही है, सिक्कों का परीक्षक। रूपदर्शक जो होता था वो सिक्कों का परीक्षक होता था। 103 क्वेश्चन नंबर, निम्न में से मौर्य काल का मुख्यतः कौन सा भूमिकर था? भाग, बल, भक्त, उद्रंग। ऑप्शन ए सही है, भाग। भाग जो था मौर्य काल में भूमिकर था। क्वेश्चन नंबर 104, रूपदर्शक शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? गणिकाओं का निरीक्षक। ऑप्शन सी इसका सही होगा, सिक्कों की गुणवत्ता का निरीक्षक। 105वां प्रश्न है, मौर्य प्रशासन में सन्निधाता किससे संबंधित था? मौर्य प्रशासन में सन्निधाता किससे संबंधित था? कोष की देखभाल करता था। ऑप्शन ए सही है, कोष की देखभाल करता था कौन? सन्निधाता। क्वेश्चन नंबर 106, मौर्य काल में भाग था। मौर्य काल में भाग था। मौर्य काल में भाग जो था वो एक भूमि कर था। 107वां प्रश्न है, राजुक कौन थे? चोल राज में व्यापारी, मौर्य शासन में अधिकारी। ऑप्शन बी सही है, मौर्य शासन में अधिकारी होते थे राजुक। राजुक थे, ऑप्शन बी सही होगा, मौर्य शासन में अधिकारी थे। क्वेश्चन नंबर 109, अदेय मात्रक भूमि क्या थी? अदेय मात्रक भूमि क्या थी? 109 का ऑप्शन ए सही है, वह भूमि जिसमें बिना वर्षा के अच्छी खेती हो सके। वह भूमि जिसमें बिना वर्षा के अच्छी खेती हो सके उसे अदेय मात्रक कहा जाता था मौर्य काल में।
एक सौ दस, दसवां प्रश्न है, भूमि छिद्र न्याय क्या है? भूमि छिद्र न्याय क्या है? भूमि को बेच देना, भूमि को हस्तांतरित कर देना, भूमि को पट्टे पर देना, भूमि को सबसे पहले जोतने वाला अधिकार। ऑप्शन डी जो है सही है, भूमि को सबसे पहले जोतने का अधिकार। एक सौ ग्यारहवां प्रश्न है, पौतवाध्यक्ष का कार्य किसका निरीक्षण करना था? पौतवाध्यक्ष का कार्य किसका निरीक्षण करना था? नौका का सिक्कों का, सिक्कों को ढालना, राजकीय रंधनशाला, माप तौल। ऑप्शन डी सही है, माप तौल। तो आगे बढ़ने से पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो मिलते रहें। एक सौ बारहवां प्रश्न है, द्रोण एक माप था तरल वस्तुओं के लिए, अनाज के लिए, कीमती धातुओं के लिए। ऑप्शन बी इसका सही होगा, अनाज के लिए। द्रोण जो है एक माप थी अनाज की। क्वेश्चन नंबर 113, मौर्य प्रशासन में माप और तौल का अध्यक्ष था। मौर्य प्रशासन में माप और तौल के अध्यक्ष को पौतवाध्यक्ष कहा जाता था। एक सौ चौदहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन मौर्य युगीन अधिकारी तौल माप का प्रभारी था? पौतवाध्यक्ष, ऑप्शन ए सही होगा। 115, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में निम्नोक्त में से किस अधिकारी को कर वसूलने का कार्य सौंपा गया था? ऑप्शन ए सही होगा, समाहर्ता। 116 है, मौर्यन मंत्र परिषद में निम्न में से कौन राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित था? ऑप्शन ए सही होगा इसका, समाहर्ता। 117 मौर्य प्रशासन में राजस्व संग्रह का अधिकारी था। ऑप्शन डी सही होगा, समाहर्ता। 118 अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित में से किस अधिकारी को राजस्व एकत्र करने का उत्तरदायित्व दिया गया? सीताध्यक्ष, संस्थाध्यक्ष, समाहर्ता, सन्निधाता। ऑप्शन सी सही होगा, समाहर्ता। 119 करसापण किस लिए प्रयोग किया जाता था? ऑप्शन ए वस्तुएं खरीदने के लिए। 120 मौर्य प्रशासन में राजस्व व्यवस्था की देखरेख करने वाले अधिकारी की संज्ञा थी। ऑप्शन बी सही होगा, समाहर्ता। 121वां प्रश्न है, मौर्य काल में भूमिकर जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था, किस अधिकारी द्वारा एकत्रित किया जाता था? अग्रोनोमाई, शुल्काध्यक्ष, सीता अध्यक्ष, अक्राध्यक्ष। ऑप्शन सी सही है, सीता अध्यक्ष। एक सौ बाईसवां प्रश्न है, अर्थशास्त्र के अनुसार सीता भूमि का अभिप्राय है। ऑप्शन सी इसका है, जनजातियों द्वारा जोती जाने वाली भूमि।
एक सौ तेईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी मौर्य प्रशासन का भाग नहीं था? युक्त, प्रादेशिक, राजुक, अग्रहारिक। ऑप्शन डी सही होगा, अग्रहारिक। क्वेश्चन नंबर 124, पकोदक सन्निरोधे पकोदक सन्निरोधे मौर्य प्रशासन द्वारा लिया जाने वाला जुर्माना था सड़क पर कीचड़ फैलाने पर। 125वां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राजवंश के शासक सीरिया जैसे पश्चिम में दूर के देशों के साथ राजनय संबंध रखते थे? Option A Maurya. 126 Maurya काल में निम्न में से कौन सी मुद्रा प्रचलन में थी? पण, तोल, काकिनी, दिनार। ऑप्शन ए सही होगा इसका पण। 127 अशोक का समकालीन सीरिया का ग्रीक राजा जिसका उसके अभिलेखों में उल्लेख मिलता है था एंटियोकस द्वितीय थियास, टॉलेमी द्वितीय, एंटीगोनस, अलेक्जेंडर। ऑप्शन ए सही होगा इसका एंटियोकस द्वितीय थियास। एक सौ अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किनका अशोक के अभिलेखों में उल्लेख हुआ है? चोल, चेर, पांड एवं पल्लव। ऑप्शन बी इसका सही होगा चोल, सतीय पुत्र, चेर एवं पांड। 129 अशोक के किन अभिलेखों से यह स्पष्ट होता है कि उसने अपने समकालीन शासकों के साथ मैत्री संबंध बनाए थे? तेरहवें शिलालेख से, शाहबाजगढ़ी अभिलेख से, सोपारा अभिलेख से, ब्रह्मगिरी अभिलेख से। ऑप्शन ए सही होगा तेरहवें शिलालेख से। एक सौ तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अशोक के साम्राज्य का भाग नहीं था? कामरूप, कलिंग, कश्मीर, कर्नाटक। ऑप्शन ए सही होगा कामरूप। एक सौ इकतीसवां प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर 131, अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख हुआ है? तृतीय मुख्य शिलालेख, द्वितीय मुख्य शिलालेख, नौवां मुख्य शिलालेख, प्रथम स्तंभ अभिलेख। ऑप्शन बी सही होगा द्वितीय मुख्य शिलालेख। द्वितीय मुख्य शिलालेख में दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख हुआ है। क्वेश्चन नंबर 132, अशोक के साम्राज्य के अंतर्गत कौन देश सम्मिलित था? ऑप्शन डी सही होगा कर्नाटक। 133 निम्नलिखित में से कौन अशोक के शासनकाल में सुराष्ट्र का गवर्नर था? तुसास्क, सुविशाख, ताम्रलिप्त, अरिकमेडु। ऑप्शन ए सही होगा तुसास्क।
134 अशोक का समकालीन तुरमय कहाँ का राजा था? Mida, Corinth, Macedonia, Syria. Option A सही होगा, मिंदा, मिदा का तुरमय। 135 वह यूनानी शासक जिसको चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित किया था, कहाँ से शासन कर रहा था? मिस्र, सीरिया, मकदूनिया, एथेंस। ऑप्शन बी सही होगा, सीरिया। 136 अशोक का समकालीन सिंघल नरेश कौन था? अभय, पंकडुक, तिस, मुटसियु। ऑप्शन सी सही होगा, तिस। 137 मकदूनिया में अशोक का समकालीन राजा कौन था? Antiochus, Antigone, Gonatas, Magas, Ptolemy. Option B सही है, एंटीगोन, गोंटास। 138 चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस को किस वर्ष में पराजित किया था? ऑप्शन सी सही होगा, 305 ईसा पूर्व में। 139 बिंदुसार के दरबार में कौन राजदूत था? मैकियावेली, मेगस्थनीज, डायमेकस, एंटियोकस प्रथम। ऑप्शन सी सही होगा, डायमेकस। 140 बिंदुसार के दरबार में सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम के राजदूत के रूप में मेगस्थनीज के साथ कौन आया था? डायमेकस। ऑप्शन डी सही होगा इसका। 141 यूनानी राजदूत डायमेकस किसके शासनकाल में भारत आया? बिंदुसार के। ऑप्शन बी सही होगा। बिंदुसार की राज्यसभा में आने वाला सीरिया का राजदूत कौन था? डायमेकस। ऑप्शन बी सही होगा। 143 अशोक के किस शिलालेख में चोल, पांड्य, केरल पुत्र और सतीयपुत्र को पड़ोसी शक्तियों के रूप में उल्लिखित किया है? ऑप्शन ए सही, ऑप्शन बी सही होगा, शिलालेख तेरहवां। 144 टालेमी फिलाडेल्फस जिसके साथ अशोक के राजनयिक संबंध थे, कहाँ का शासक था? ऑप्शन बी मिदा का। 145 सेलुकस जिसको अलेक्जेंडर द्वारा सिंध एवं, एवं अफगानिस्तान का प्रशासक नियुक्त किया गया था, को किस भारतीय राजा ने हराया था? ऑप्शन डी सही होगा, चंद्रगुप्त ने। 146 निम्नलिखित में से अशोक के किस अभिलेख में पांच यवन शासकों का उल्लेख मिलता है? ऑप्शन ए सही होगा, द्वितीय शिलालेख में। सेल्यूकस निकेटर जिससे चंद्रगुप्त ने अफगानिस्तान हासिल किया, किस स्थान का शासक था? मिस्र और क्रेट, मैकेडोनिया, सीरिया और बेबीलोन, ग्रीस और थेरस। ऑप्शन सी सही होगा, सीरिया और बेबीलोन। सेल्यूकस निकेटर, सीरिया और बेबीलोन।
एक सौ अड़तालीस तीन सौ तीन ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त और सेल्यूकस के बीच हुई संधि के संदर्भ में कौन सा वक्तव्य विवादास्पद है? ऑप्शन डी इसका है, सेल्यूकस ने अपनी पुत्री का विवाह चंद्रगुप्त से किया। एक सौ उनचासवां प्रश्न, अशोक का समकालीन मिस्र का राजा कौन था? Alexander, Antioch, Antiochus, Maga Ptolemy. Option D सही है, फिलाडेल, फिलाडेल्फस, टालेमी फिलाडेल्फस। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? Afghanistan, Bihar, Sri Lanka, Kalinga. Option C सही होगा इसका, श्रीलंका। एक सौ इक्यावनवा प्रश्न, चाणक्य का अन्य नाम था? भट्ट स्वामी, विष्णुगुप्त। ऑप्शन बी सही होगा इसका, विष्णुगुप्त। प्राचीन भारत के निम्नलिखित ग्रंथों में से किसमें पति और परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह विच्छेद की अनुमति दी गई है? कामसूत्र, मानव धर्मशास्त्र, शुक्र नीति सार, अर्थशास्त्र। ऑप्शन डी सही होगा, अर्थशास्त्र। एक सौ तिरपन, कौटिल्य प्रधानमंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के। 154 चाणक्य अपने बचपन में किस नाम से जाने जाते थे? अजय, चाणक्य, विष्णुगुप्त, देवगुप्त। ऑप्शन सी सही होगा, विष्णुगुप्त। 155 पुस्तक में उल्लिखित अर्थशास्त्र के लेखक के नामों में कौटिल्य के अतिरिक्त अन्य नाम यह है, विष्णुगुप्त है। कौटिल्य महामंत्री थे सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के। ऑप्शन ए सही होगा। 157 कौटिल्य के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? राजा सर्वशक्तिशाली है, राजा को शक्तिशाली सेना रखनी चाहिए, राजा को अपनी सहायता के लिए मंत्री नहीं रखनी चाहिए। ऑप्शन सी ही सही है, राजा को अपनी सहायता के लिए मंत्री नहीं रखनी चाहिए, यह कथन असत्य है। 158 चाणक्य के अर्थशास्त्र के अनुसार सेना में किस वर्ण के लोग सम्मिलित होने चाहिए? क्षत्रिय, क्षत्रिय और शूद्र, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य। ऑप्शन डी सही होगा, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य और ब्राह्मण, चारों। 159 अर्थशास्त्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है? यह राजा के कर्तव्यों को विनिर्दिष्ट, यह राजा के कर्तव्यों को निर्दिष्ट करता है, यह देश के उस समय के आर्थिक जीवन का वर्णन करता है, यह राजनीति के सिद्धांत स्थापित करता है, यह वित्तीय सुधारों की आवश्यकता पर बल देता है। ऑप्शन बी इसका जो है सही है, यह देश के उस समय के आर्थिक जीवन का वर्णन करता है।
बाकी तीनों ऑप्शन सही है, ऑप्शन बी जो है वो गलत है। 160 निम्नलिखित में से राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का सातवां अंग कौन सा था? जनपद, दुर्ग, मित्र, कोष। ऑप्शन सी सही होगा, मित्र। एक सौ इकसठवां प्रश्न, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है एक। ऑप्शन डी शासन के सिद्धांतों की पुस्तक। 162 निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जा सकती है? कालिदास का मालविकाग्निमित्रम, कौटिल्य का अर्थशास्त्र। ऑप्शन बी सही है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र। एक सौ तिरसठ कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार राजा की ओर से सिक्के ढलवाने वाले अधिकारी की संज्ञा थी। ऑप्शन ए सही होगा, लक्षणाध्यक्ष। 164 कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? आर्थिक जीवन, राजनीतिक जीवन, धार्मिक जीवन, सामाजिक जीवन। ऑप्शन बी है राजनीतिक नीतियां। 165 निम्नलिखित किस विषय पर कौटिल्य के अर्थशास्त्र में न्यूनतम जानकारी मिलती है? गुप्तचर व्यवस्था, व्यापार मार्ग, कृषि पद्धति, राजस्व प्रबंधन। ऑप्शन बी सही होगा, व्यापार मार्ग। 166 कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उल्लिखित संस्था शब्द का संबंध है वित्तीय प्रशासन से, गुप्तचर व्यवस्था से, न्याय प्रशासन से, कर व्यवस्था से। ऑप्शन बी सही होगा, गुप्तचर व्यवस्था से। 167 अर्थशास्त्र में कितने तीर्थों का उल्लेख है? ऑप्शन सी सही होगा इसका, 18। 168 कौटिल्य अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है? ऑप्शन डी सही होगा, 15। 169 निम्नलिखित में से किसने यह कहा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने 6 लाख सैनिकों की सहायता से संपूर्ण भारत पर आक्रमण और अधिकार किया? ऑप्शन सी सही होगा, प्लूटार्क ने। 170 सुमेलित करना है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को। पदाधिकारी हैं और उनका कार्य क्या था ये बताना है। सूची फर्स्ट में है समाहर्ता, समनिधात्री, संस्थाध्यक्ष, अंतर्वंशिका। तो ऑप्शन बी इसका सही होगा, 2 3 4 1। समाहर्ता जो था राजस्व के प्रधान संग्राहक होता था, समनिधात्री कोषपाल होता था, संस्था अध्यक्ष जो था वो ऑप्शन सी, सी का होगा चार बाजार का अधीक्षक होता था और अंतर्वंशिका जो है महलों के रक्षक की भूमिका निभाता था। ऑप्शन इसका सही है बी, 2 3 4 1।
171 है, यूनानी रोमन साहित्य के यूनानी रोमन साहित्य के सैंड्रोकोटस का समीकरण किसने चंद्रगुप्त मौर्य से किया? ऑप्शन डी विलियम जोन्स ने। 172 सेंड्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? ऑप्शन ए विलियम जोन्स ने। 173 यूनानी लेखकों ने किस मौर्य शासक को अमित्रघात की संज्ञा दी? Chandragupta Maurya, Bindusara, Ashoka, Dasharath. Option B सही होगा बिंदुसार को। 174 निम्नलिखित में से किस एक इतिहासकार के अनुसार शिलालेखों में अशोक ने जिस धर्म का प्रतिपादन किया है वह वस्तुतः राजधर्म था? फ्लीट ने। ऑप्शन ए सही होगा। 175 प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी? ऑप्शन डी सही होगा इसका खरोष्ठी। 176 निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना राजवंश है? गुप्त, मौर्य, वर्धन, कुषाण। ऑप्शन बी इसका सही होगा मौर्य। 177 बिंदुसार काल में किस राज्य पर अमात्यों के विरुद्ध नागरिकों द्वारा सम्राट से शिकायत की गई? Option A Takshashila. 178 Ashoka का अपने शिलालेखों में सामान्यतः जिस नाम से उल्लेख हुआ है वह है चक्रवर्ती, धर्मदेव, धर्मकीर्ति, प्रियदर्शी। ऑप्शन डी सही है इसका प्रियदर्शी या प्रियदर्शी। 180 देखते हैं, जैन ग्रंथों में उल्लिखित संप्रत की द्वितीय राजधानी किस नगर में मानी जाती है? पाटलिपुत्र, उज्जैन, विदिशा, श्रावस्ती। ऑप्शन बी सही होगा उज्जैन। एक सौ इक्यासी सोपारा कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल। ऑप्शन ए सही होगा महाराष्ट्र। 182 सूरापारक बंदरगाह कहाँ स्थित था? चंपा, कोरोमंडल, अपरांत, मालाबार। ऑप्शन सी सही होगा चंपा। 183 मौर्य साम्राज्य के पतन का मुख्य कारण क्या था? अशोक का धम्म, सेना में कमी का कर देना, अशोक के बाद के राजाओं का निर्बल होना, केंद्रीय प्रशासन। ऑप्शन सी सही होगा अशोक के बाद राजाओं का निर्बल होना। 184 निम्न में कौन कनिष्क के समकालीन थे? आर्यभट्ट, चरक, ब्रह्मगुप्त, अश्वघोष, नागार्जुन, वसुमित्र। ऑप्शन बी सही है अश्वघोष, नागार्जुन और वसुमित्र किसके समकालीन थे? कनिष्क के। 185 चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ बिताए? श्रवणबेलगोला में। ऑप्शन डी सही होगा।
186 चंद्रगुप्त मौर्य का गुरु कौन था? भद्रबाहु, अश्वघोष, मोगलपुत्र कात्यायन। ऑप्शन ए सही है, भद्रबाहु। 187 किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की? अशोक ने। ऑप्शन ए सही होगा। 188 आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप है। ऑप्शन बी सही होगा, ब्राह्मी। 189 निम्नलिखित में से किसे सर्वश्रेष्ठ स्तूप मानते हैं? सांची को। ऑप्शन सी सही होगा। 190 सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? बिंबिसार, अशोक, हर्षवर्धन, पुष्यमित्र। ऑप्शन बी सही होगा, अशोक ने। 191 ब्राह्मी लिपि का प्रथम उद्वाचन किस पर उत्कीर्ण अक्षरों से किया गया? पत्थर की पट्टियों पर, मोहरों पर, स्तंभों पर, सिक्कों पर। ऑप्शन सी सही होगा, स्तंभों पर। 192 सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त, गौतम बुद्ध, महावीर, अशोक। ऑप्शन डी सही होगा, अशोक ने। 193 जल की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए जिस प्रथम शासक ने गिरनार क्षेत्र में एक झील का निर्माण करवाया वह था चंद्रगुप्त मौर्य ने। 194 बुलंदी बाग प्राचीन स्थान है कपिलवस्तु का, पाटलिपुत्र का, श्रावस्ती का, वैशाली का। ऑप्शन बी सही होगा, पाटलिपुत्र का। 195 निम्नलिखित में से किसने गिरनार क्षेत्र में जल संसाधन व्यवस्था के लिए सर्वप्रथम पहल की? ऑप्शन ए सही होगा, चंद्रगुप्त मौर्य ने। 196 चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र का राज्यपाल कौन था? बिंदुसार, अशोक, वैश्य वैश्य पुष्यगुप्त, यवनराज तुसाप। ऑप्शन सी सही होगा, वैश्य पुष्यगुप्त। 197 बराबर पर्वत के क्षेत्र में अशोक के दानों से लाभान्वित होने वाले कौन थे? बौद्ध, आजीवक, श्वेतांबर जैन, दिगंबर जैन। ऑप्शन बी सही होगा इसका, आजीवक थे। 198 निम्नलिखित में से कौन समुद्र से समुद्र तक, बंगाल की खाड़ी से अरब सागर तक विस्तृत प्रथम साम्राज्य था? ऑप्शन बी सही होगा, मौर्य साम्राज्य। 199 पाटलिपुत्र के अशोकाराम बिहार में आयोजित तृतीय बौद्ध संगीत के अध्यक्ष किस, अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन सी सही होगा, मोगलपुत्र तिस्स ने। प्रारंभिक ऐतिहासिक काल का नगरीय स्थल शिशुपालगढ़ कहाँ स्थित है? उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार, पंजाब। ऑप्शन इसका ये सही होगा, उड़ीसा में।
क्वेश्चन नंबर 201 है, मौर्य काल में दंड विधान थे। क्वेश्चन नंबर 201 है, मौर्य काल में दंड विधान थे काफ़ी कठोर, अत्यंत नरम, काफ़ी लचीले, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए सही होगा इसका, काफ़ी कठोर। ऑप्शन ए सही होगा, काफ़ी कठोर। 202 मौर्य काल में तक्षशिला के प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र के द्वार किन वर्णों के लिए खुले थे? ऑप्शन डी सही होगा, ब्राह्मण, क्षत्रियों और वैश्यों के लिए। 203 अशोक के शासनकाल में कुमार कहाँ नियुक्त थे? तक्षशिला, तोसल एवं उज्जैनी, तक्षशिला उज्जैनी एवं जूनागढ़, तक्षशिला तोसल एवं सोपारा। ऑप्शन ए इसका सही है, तक्षशिला, तोसल एवं उज्जैनी। क्वेश्चन नंबर 204 अशोक के सारनाथ सिंह शीर्ष स्तंभ के फलक पर प्रदर्शित पशुओं का सही क्रम क्या है? ऑप्शन डी सही होगा, अश्व, सिंह, हाथी और वृष। 205 निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ उल्लेख करता है कि अशोक श्रीनगर कश्मीर का संस्थापक था? दिव्यावदान, महावंश, दीपवंश, राजतरंगिणी। ऑप्शन डी सही होगा इसका, राजतरंगिणी। 206 निम्नलिखित राजाओं में से किसने संघ भेद करने वाले बौद्ध भिक्षुओं भिक्षुणियों के लिए कठोर दंड का विधान किया था? ऑप्शन ए सही होगा, अशोक। 207 मौर्य काल में शिक्षा ग्रहण करने का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था? Option A Takshashila. 208 निम्नलिखित में कौन कलिंग में मौर्य प्रशासन का एक अधिष्ठान था? चंपा, गिरनार, सुवर्णगिरी, तोसल। ऑप्शन डी सही होगा इसका, तोसल। 209 मौर्य साम्राज्य का पश्चिमी भारत में प्रमुख बंदरगाह था? ताम्रलिप्त, कावेरीपट्टनम, मुंबई, भारकच्छ। ऑप्शन डी सही होगा इसका, भारकच्छ। 202 क्वेश्चन नंबर 210 है, क्वेश्चन नंबर 210। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था? Option C Takshashila. 211 Kalsi प्रसिद्ध है बौद्ध चैत्यों हेतु, फारसी सिक्कों के कारण, अशोक के शिलालेख के कारण, गुप्तकालीन मंदिरों हेतु। ऑप्शन सी इसका सही होगा, अशोक के शिलालेख के कारण। 212 निम्न में से किसने सैंड्रोकोटस और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किया है? Pliny, Justin, Strabo, Megasthenes. Option B सही होगा इसका, जस्टिन। 213 भार, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था? ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। 214 है, कालसी किस लिए प्रसिद्ध है? गुप्तकालीन मंदिरों के लिए, फारसी सिक्कों के लिए, अशोक के शिलालेख के लिए, बौद्ध चैत्यों के लिए। ऑप्शन सी सही होगा, अशोक के शिलालेख के लिए।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? अशोक के औपचारिक राज्यारोहण में विलंब हुआ था। पांचवें शिलालेख से अशोक के भाइयों के अंतापुर की जानकारी मिलती है। अशोक बिंदुसार के समय तक्षशिला और उज्जैन का वायसराय था। अशोक बिंदुसार का छोटा भाई था। ऑप्शन डी सही होगा, अशोक बिंदुसार का छोटा भाई था। 216 अभिलेखों में किस शासक का उल्लेख पियदस्सी एवं देवान देवानम प्रिय के रूप में किया गया है? ऑप्शन बी इसका है अशोक। 217 है, मौर्य साम्राज्य का अंतिम राजा था। ऑप्शन बी होगा बृहद्रथ। 218 अपने धर्म का प्रचार करने के लिए अशोक ने निम्नलिखित की सेवाएं ली। राजुक, प्रादेशिक, युक्त, ये सभी। ऑप्शन डी होगा ये सभी। 219 अशोक के राज्यारोहण के किस वर्ष में कलिंग युद्ध हुआ? प्रथम, पंचम, अष्टम, त्रयोदश। ऑप्शन सी सही होगा अष्टम। 220 अंतिम मौर्य सम्राट था जालोक। ऑप्शन डी इसका सही है बृहद्रथ। 221 है बिंदुसार के शासनकाल में <clears throat> Takshashila में हुए विद्रोह के समय अशोक किस प्रदेश का राज्यपाल था? तक्षशिला, ताम्रलिप्त, कौशल, अवंती। ऑप्शन डी सही होगा इसका अवंती। 222 मौर्य काल में व्यापार नियंत्रण के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? व्यापारिक प्रक्रिया एवं लाभांश पर राज्य का नियंत्रण था। वस्तुओं पर 10 जन शुल्क निश्चित था। वस्तुओं के विक्रय पर राज्य की कड़ी निगरानी रहती थी। ऑप्शन ए इसमें सही नहीं है, बाकी बी, सी और डी जो है वो सही है। क्वेश्चन नंबर 223 मौर्य काल में बहुविवाह को प्रोत्साहन नहीं दिया जाता था। दास प्रथा प्रचलित थी। बहुदेव पूजा पर रोक लगाई गई थी। पशु हत्या पर रोक लगाई गई थी। ऑप्शन डी सही है, पशु हत्या पर रोक लगाई गई थी। 224 चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में एक गलत कथन बताएं। उसने यूनानियों को हराया। उसके राज में काबुल शामिल था। उसने द्वितीय जैन सम्मेलन बुलाया। उपरोक्त कोई कथन गलत नहीं है। ऑप्शन सी जो है ये गलत है, उसने द्वितीय जैन सम्मेलन बुलाया। 225वां प्रश्न, ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? Vaishali, Athens, Sparta, Pataliputra. Option A सही है इसका वैशाली। 226 नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? ऑप्शन ए है मौर्य। 227 पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य। 228 निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय की थी? अशोक, चंद्रगुप्त, बिंदुसार, कुणाल। ऑप्शन बी सही है चंद्रगुप्त।
दो सौ उनतीस अशोक ने बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म की आस्था नहीं छोड़ी। इसका प्रमाण है तीर्थ यात्रा, मोक्ष के में विश्वास, देवानम पिय की उपाधि, पशु चिकित्सालय खोले। ऑप्शन सी देवानम पिय की उपाधि। दो सौ तीसवां है अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? Magadh, Pataliputra, Samastipur, Rajgriha. Option B Pataliputra. दो सौ इकतीसवां प्रश्न, प्राचीन भारत का प्रथम प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपनाया था, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, समुद्रगुप्त, बिंदुसार। ऑप्शन ए सही होगा, चंद्रगुप्त मौर्य। दो सौ बत्तीस भारत में अशोक का शासनकाल था। ऑप्शन ए सही होगा, दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व तक। दो सौ तैंतीस मौर्य युग में अवंती पथ था। ऑप्शन सी सही होगा, पश्चिमी प्रांत। दो सौ चौंतीस निम्नलिखित में से कौन मौर्य शासक जैन था? कुलाड़, कुणाल, संप्रति, दशरथ, जालौक। ऑप्शन बी सही होगा इसका, संप्रति। दो सौ पैंतीस है श्रवणबेलगोला का संबंध है चंद्रगुप्त मौर्य से, अशोक से, विष्णुगुप्त से, दशरथ से। ऑप्शन ए सही होगा, चंद्रगुप्त मौर्य से। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन यहीं बिताए थे श्रवणबेलगोला में। मौर्य साम्राज्य के पतन के लिए ब्राह्मण प्रतिक्रियावाद उत्तरदायी था, किसने कहा? ऑप्शन ए हरप्रसाद शास्त्री ने। दो सौ सैंतीस मौर्यकालीन सिक्के निम्न प्रकार के थे, जस्ता के, तांबे के, कुट्टित स्वर्ण मुद्रा, पंचमार्क सिक्के। ऑप्शन डी सही है, पंचमार्क सिक्के। दो सौ अड़तीस मौर्यों के काल तक गंगा मुहाने का कौन सा मुख्य बंदरगाह हो गया था? सोपारा, भृगुकच्छ, पाटल, ताम्रलिप्त। ऑप्शन डी सही होगा, ताम्रलिप्त। दो सौ उनतालीस मौर्य काल में टैक्स को छुपाने के लिए इनमें से क्या दंड दिया जाता था? मृत्युदंड, सामानों की कुर्की, कारावास, उपरोक्त में से कोई नहीं, मृत्युदंड। दो सौ चालीस अशोक के पश्चात देवानम प्रिय की उपाधि का प्रयोग किसने किया? Option D Dasharath. दो सौ इकतालीस पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त महल मुख्यतः बना था। ऑप्शन सी सही है, लकड़ी का। दो सौ बयालीस अशोक के धम्म के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? अहिंसा पर बल दिया गया, सही है। मृत्युदंड समाप्त कर दिया गया, ये गलत है। ब्राह्मणों को दान देने पर जोर दिया गया, ये भी सही है। स्वामी एवं अनुचर के संबंधों को लेकर चिंता व्यक्त की गई, ये भी सही है। तो ऑप्शन बी जो है वो सत्य नहीं है। दो सौ तैंतालीस मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र के शासक ने पहली बार जीता। हर्ष, स्कंदगुप्त, विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त मौर्य। ऑप्शन डी सही होगा इसका, चंद्रगुप्त मौर्य ने। दो सौ चौवालीस कथन और दो कथन दिए गए हैं, बताना कि कौन कौन से कथन सही हैं। अशोक ने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया और अपनी सेना को भंग कर दिया, ये तो गलत है।
कथन दूसरा है, कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक पश्चातापी और होकर बौद्ध बन गया। तो ऑप्शन डी जो है ये सही है। मौर्यों के शासनकाल में सिक्के ढालने के लिए निम्नलिखित में से किन पदार्थों का उपयोग होता था? स्वर्ण एवं चांदी, चांदी एवं ताम्र, ताम्र एवं कांसा, स्वर्ण एवं ताम्र। ऑप्शन सी सही होगा, ताम्र एवं कांसा। दो सौ छियालीस सम्राट अशोक का एकमात्र उत्कीर्ण शिला रूप चित्र कहाँ पर पाया जा गया, पाया गया है? सांची, अमरावती, कंगन हल्ला, अजंता। ऑप्शन सी है कंगन हल्ला। दो सौ सैंतालीस दो कथन दिए गए हैं, बताना कि कौन से कथन सही है। रुम्मिनदेई के स्तंभ पर उत्कीर्ण लेख अशोक के धम्म का सुस्पष्ट विवरण देते हैं। दूसरा है निगल सागर शिलालेख अशोक द्वारा कोणगमन स्तूप की यात्रा किए जाने के तथ्य का अभिलेख करता है। तो सेकंड ऑप्शन इसका सही है, द्वितीय स्टेटमेंट, पहला जो है ये गलत है। 248 अशोक द्वारा प्रचारित धम्म क्या था? बौद्ध मत के सिद्धांत, आजीविकों और चारवाकों के दर्शनों का मिश्रण, उस समय के अधिकांश संप्रदायों के सिद्धांतों के संगत आचार व्यवस्था। ऑप्शन सी सही है इसका। दो सौ उनचास मौर्य शासनकाल में पिंडकर एक कर था। ऑप्शन डी इसका है एक ग्राम से संयुक्त रूप में संग्रहित। 250 है क्वेश्चन नंबर 250। दक्षिणापथ, दक्षिणापथ के रूप में सुविख्यात प्राचीन व्यापार मार्ग जोड़ता था अजंता के गोलकुंडा से, एलोरा के मुजरिस से, अजंता के अरिकामेडु से, अजंता को पाटलिपुत्र से। ऑप्शन डी इसका सही होगा, अजंता को पाटलिपुत्र से। दो सौ इक्यावन है, किसके शासनकाल में डायमेकस भारत आया था? ऑप्शन बी इसका सही होगा, कनिष्क के शासनकाल में। दो सौ बावन निम्नलिखित में से अशोक के किस एक अभिलेख में कलिंग युद्ध का उल्लेख है? ऑप्शन डी शिलालेख तेरह में। दो सौ तिरपन निम्नलिखित में से किस देश से अशोक का कोई अभिलेख नहीं मिला है? Afghanistan, Bharat, Sri Lanka, Pakistan. Option C सही होगा, श्रीलंका से। अर्थव्यवस्था में खानों के अधीक्षक को कहा गया है संस्थाध्यक्ष, आकाराध्यक्ष, पौत्वाध्यक्ष, शुल्काध्यक्ष। ऑप्शन बी सही होगा, आकाराध्यक्ष। तो ये मौर्य साम्राज्य से संबंधित प्रश्न थे जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि आगामी परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो आप सब वीडियो अंत तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो मिलते रहें। धन्यवाद मित्रों।